नमस्कार दोस्तों, मैंने <clears throat> दस दिन पहले इसमें ये cocopeat में लगाया था गुलाब। तो देखिए इसका मैं अपडेट दिखा रहा हूँ दस दिन के बाद। देखिए इसमें नोट्स आना शुरू हो गया है। ये देखिए, सारे में नोट्स आना शुरू हो गया है। तो दस दिन के बाद इसमें क्या फीडिंग कराना है दोस्तों, मैं आपको बता दे रहा हूँ। आपको इसमें दो चीज़ का आवश्यकता है, दो चीज़ लेना है आपको। अच्छा ग्रोथ, फास्ट ग्रोथ चाहिए तो आपको इसमें दो चीज़ लेना पड़ेगा। देखिए, एक सागरिका लेना पड़ेगा आपको और एक लेना पड़ेगा कटिंग एड। तो ये दोनों में से कटिंग एड लेना है आधा ग्राम। दोस्तों, कटिंग एड लेना है आधा ग्राम और एक चम्मच लेना है सीवीड्स, कोई भी। मैं सागरिका ले आया हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप सागरिका ही ले। ये देखिए, कोई भी आप ले सकते हैं सीवीड्स जो अच्छा कंपनी का हो। ये सागरिका है तो ये थोड़ा उतना खास प्लांट ग्रोथ प्रमोटर नहीं है, मतलब ये थोड़ा स्लो काम करता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स मिला हुआ है वो नॉर्मल टाइप का है, मतलब हार्ड नहीं है। मतलब कहने का मतलब ये सस्ता है तो सस्ता का काम सस्ता ही वाला होता है सिंपल में। तो ये सस्ता में मिल जाता है तो ये उतना अच्छा भी नहीं है और उतना ख़राब भी नहीं, बस ये काम चलाने लायक है कि प्लांट ग्रोथ हो जाएगा इससे। तो अगर आपके पास पास अगर अच्छा सीवीड्स है तो आप अच्छा सीवीड्स भी ले सकते हैं। और ये कटिंग एड बहुत ही अच्छा है, सारे प्लांट में ये आप काम करता है। ये कलम लगाने में भी काम आता है और इसको रूट्स में भी दे सकते हैं। कोई प्लांट आपका गुलाब ग्रोथ नहीं कर रहा है तो एक बार से दो बार के डोज में ही ये आपका ग्रोथ काम करना शुरू कर देगा। ये देखिए सारा सारे में नोट्स आ गया है। तो दोस्तों एक लीटर पानी लेना है आपको, मैं आपको बता देता हूँ, एक लीटर पानी लेना है आपको। हाँ दोस्तों, तो आपको क्या करना है, देखिए ये आधा ग्राम कटिंग एड पाउडर लेना है, रूटिंग हार्मोन पाउडर। ये एक लीटर पानी में ऐसे आप इसको ऐसे डाल देना है इसमें। और उसके बाद सागरिका लेना है, सागरिका का ढक्कन है तो मैं इसे आधा ही ढक्कन लिया हूँ। ये देखिए मैं आधा ढक्कन लिया हूँ, एक चम्मच लेना है आपको और एक लीटर पानी में ऐसे इसमें आपको ऐसे मिला देना है।
डालिए। डालिए।
दोस्तों, इसमें आप ऐसे मिला लेंगे इसको। और ये जल्दी मिलता नहीं है मतलब जल्दी घुलता नहीं है। तो इसको घुलाने के लिए थोड़ा वेट करना पड़ता है मतलब अच्छे से आपको इसको फेंटना पड़ेगा। देखिए, मैं रिज़ल्ट बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है दोस्तों, ये घुल नहीं रहा है, मैं इसको घुला देता हूँ। ये देखिए, डब्बा में आप छेद कर लीजिएगा ढक्कन में, एक लीटर का बोतल में स्प्राइट हो या कुछ भी बोतल बोतल हो एक लीटर का, ये सवा लीटर का होता है, लेकिन मैंने एक ही लीटर लिया है। और इसको यहाँ पे ऐसे करके आपको अच्छे से इसको मिला लेना है। ये रूटिंग हार्मोन पाउडर जल्दी घुलता नहीं है पानी में, तो आपको अच्छे से घुला लेना है। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, ये जल्दी घुल लेगा नहीं, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, ये घुल नहीं पा रहा है। तो हाँ, अब ये घुल गया। तो थोड़ा थोड़ा क्या करना है, आप देख रहे होंगे ये ऊपर से मतलब थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे करके आप प्लांट में आपको दे देना है। ये सप्ताह में एक बार देना है, दो बार का खुराक है। जिस दिन आप देंगे उसके ठीक एक सप्ताह बाद सातवां दिन आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा थोड़ा जो अभी मिक्सचर बनाए थे हम लोग रूटिंग हार्मोन पाउडर का और सीवीड्स का, सागरिका का, तो आपके पास कोई भी सागरिका हो आप ये इसमें आप दे सकते हैं। घबराने वाला बात नहीं है, क्योंकि आप सोचेंगे कि cocopeat में हम लगाए हैं तो फिर सूख नहीं रहा है, फिर कैसे पानी दें, ऐसा कुछ भी नहीं है। सप्ताह में आपको एक दिन पानी देना ही पड़ेगा, ठंडा का मैं बात कर रहा हूँ। और गर्मी में दो दिन, सप्ताह में दो दिन पानी देना पड़ेगा। आपको ये नहीं देखना है कि मेरा सूख रहा है या नहीं सूख रहा है, ऐसा नहीं सोचना है, मतलब पानी दे, देते ही रहना है। क्योंकि cocopeat में ना, cocopeat में जल्दी सूखता नहीं है, मॉइस्चराइज़र बना हुआ रहता है। और ये मॉइस्चराइज़र का ही ये काम है कि मतलब रूट को जो है डेवलप करने में इसको मदद मिलता है दोस्तों। और घबराना नहीं है। और हाँ, एक बात और बताना है कि जब सात से दस दिन हो जाए आपके प्लांट का, जो आप cocopeat में लगाए हैं, तो उसको फुल सनलाइट में रखना है। जैसे आज मेरा दस दिन हो गया तो मैं आज से इसको क्या करूँगा, फुल सनलाइट में रखूँगा और देखते रहूँगा। सप्ताह में दो दिन थोड़ा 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 पानी देना है, घबराना नहीं है या ऐसा नहीं सोचना है कि जब cocopeat सूख जाएगा तभी पानी देना है। तो दोस्तों ये देखिए मेरा दो चीज़ का ये कमाल है, बस एक बार और देना है सप्ताह में, नेक्स्ट वीक एक बार और आपको देना है। तो नेक्स्ट टाइम हम बताएँगे आपको और क्या करना है। तो दोस्तों ये वीडियो अभी मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ।